हेलो दोस्तों सौबत है आप सभी का आपके चैनल बॉलिवूट कोईट पे दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे 1997 की एक अंग्रिलीज फिलिम 10 के बारे में और जानेंगे आकिरकार 80 पतिशत 10 फिलिम बनने के बावजूद भी क्यों 10 फिलिम को रिलीज नहीं किया गया इस अंग्रिलीज फिलिम 10 से रिलेटिट हम सब कुछ आज इस वीडियो में जानेंगे और बहुत सारे फैक्ट भी इस फिलिम से रिलेटिट हम जानेंगे इसलिए बने रहे वीडियो की अंत तक दोस्तों आपने सुनों गौर्ड से दुनिया वालो बुरी नज़र नहां पे दालो चाहे जितना जोड लगा लो सबसे आगे होंगे हिंदुस्तान ये गीत तो जरूर सुना होंगा अक्सर 26 जनवरी और 15 अगज जैसे दिनों के मौके पे ये गीत सुनने को मिलता है ये सौंग तो हमें देखने और सुनने को जरूर मिला लेकिन जिस फिल्म का ये गीत है वो फिल्म हमें कभी देखने को नहीं मिली ये फिल्म बॉलिवूड के दिगड डिरेक्टर प्रेडियोसर रहे मकूल एस आनन दोरा बनाई जा रही थी इस फिल्म के डिरेक्टर और प्रेडियोसर भी मकूल एस आनन ही थे इस फिल्म के कहानी भी मकूल एस आनन दोरा लिखी हुई थी इस फिल्म के को प्रेडियोसर नेतिन मनमोहन थे अगर बात करें इस फिल्म के इस टारकास की तो इस फिल्म में हमें नजराने वाले थे संजे दद, सल्मान खान, विनोत खना, कादर खान, रवीना टंडन, शिल्पा शेटी और राहूल देव जैसे कलाकार हमें इस फिल्म में नजराने वाले थे इस फिल्म में रवीना टंडन और राहूल देव जैसे कलाकार निगेटिव किर्दार में थी ये फिल्म आतंगवाद पे आतारित फिल्म थी आपको बता दे दस फिल्म राहूल देव की डेबी फिल्म होने वाली थी इस फिल्म में राहूल देव मस्तुगूल नाम के एक टर्रिस्ट की मुमिगा में थे लेकिन बतकिस्मती से ये फिल्म रिलिज नहीं हो पाई और राहूल देव संग 2000 की फिल्म चामपेन में हमें पहली बार नज़र आए बात करें अगर इस फिल्म के किरदारों की तो इस फिल्म में संजेदत कैप्टर राजा सेटी के किरदार में नज़र आने वाले थे और सल्मान खान कैप्टर जी शर्मा नाम के करेक्टर का रूल पिले कर रहे थे विनोत खन्ना इस फिल्म में आर्मी जनरल का किरदार निवाने वाले थे और रवीना टंडन पहली बार हमें इस फिल्म में टर्रीस नसीमा नाम के एक निविडियो किरदार में नज़र आने वाली थी और वही शिल्पा शेटी इस फिल्म में एक नीज रिपोटर के किर्दार में नजर आने वाली थी और वही राहूल देव टर्रीस मस्दकुल के किर्दार में हमें इस फिल्म में में विलन के किर्दार में नजर आने वाले थे दोस्तों आपको बता दे डिरेक्टर मकुल S. आनन काफी बड़ी बजट की फिल्में बनानी के लिए बॉलिवूड फिल्म इंडस्री में जाने जाते है उन्होंने एतवार, सल्तनत, अग्रिपत, हम, खुदा गवा, पतिरी मुर्टी जैसी काफी बड़ी बजट की फिल्में बनाई है और साल 1997 की दस फिल्म भी एक काफी बड़ी बजट की फिल्म थी दस फिल्म की शूटिंग 80% कम्प्रीट हो चुकी थी लेकिन जब इस फिल्म की शूटिंग अमरिका के उताहा स्टेट में हो रही थी इसी दौरण डिरेक्टर मकूल एस आनन को दिल का दौरा पड़ा और इसी लोकेशन पे मकूल एस आनन की हार्ट अटेक की वज़ा से मौत हो गई जिसकी वज़ा से इस फिल्म की शूटिंग को रोप दिया गया वैसे 10 फिल्म सन 1908 में रिलीज होने वाली थी लेकिन डिरेक्टर मकूल एस आनन की मौत के बाद इस फिल्म की शूटिंग को कभी नहीं किया गया इसकी सबसे बड़ी वज़ा रही फैनेंशियल प्रोब्लम इसलिए डिरेक्टर मकूल एस आनन की मौत के बाद ये फिल्म कभी दर्शकों के सामने नहीं आपाई ऐसा बताया गया अगर ये फिल्म रिलीज होती तो ये फिल्म काफी सूपरीट साभीत होती क्योंकि इस फिल्म के गाने भी इस समय काफी सूपरीट रहे थे खैर आपको क्या लगता है क्या इस फिल्म के शॉट वर्जन को दर्शकों के लिए यूटूब पे दाल देना चाहिए आपकी क्याराय है हमें नीचे कॉमेंट करके जरूर बताए दोस्तों आपको बता दे इस फिल्म के को प्रडूसर नीदिन मनमोहन ने इसी नाम से सन 2005 में एक फिल्म बनाई थी जिसमें संजेदत और शिल्पा शेट्टी को इस फिल्म में फिर से लिया गया था लेकिन सन 1997 की 10 और सन 2005 की 10 ये दोनों फिल्मों की कहानी बिल्कुल अलग थी